ghaziabad का आमिर जूस वाला जिसने अपने ही जूस में पेशाब मिलाकर लोगों को पिला डाला।
जिहादी सोच है, इनकी प्री प्लानिंग होती है, मतलब जो है कि हिंदू के यहाँ खोलो, पेशाब पिलाओ या ये थूक से चाटो, ये करो, इनका प्री प्लानिंग है। मतलब जो है।
पुलिस भी आई हुई है। ये देखो, ये ये खुशी लिखा है, ठीक है, और ये ये मूत्र की बोतल है वो, और ये ये दोनों लोग।
बचेंगे नहीं, आप बचे ना हम बच रहे। कोई जगह ही नहीं छोड़ रखी उन्होंने, हर जगह कहीं ना कहीं नई चीज तैयार करते हैं।
इनकी पढ़ाई ही ये पढ़ाई जाती है मदरसों में कि तुम जिहादी सोच वाले बनो, मतलब बिल्कुल इनकी सोच बिल्कुल जिहादी है। मतलब जो कहा है कि जो भी दुकान खोले अपना नाम रखो, अबे दुकान पर नाम रखो, इसमें मुसलमान है तो मुसलमान रखो, हिंदू है तो हिंदू रखो। अब हिंदू के नाम से क्यों दुकान चला रहे हैं? मतलब जो ये इनकी जिहादी सोच है।
नाम आमिर, नाम सुहेल और जूस कॉर्नर का नाम खुशी।
एक बुढ़ा आया कि मतलब जूस पीना है, उसे कुछ स्माइल सी आई उसमें, तब उसको पकड़ा था। बोले इसमें ऐसा क्या डाला है कि जो इसमें स्माइल सी आ रही है? बोले इसमें फ्लेवर डालता हूँ, मतलब जो बोले
ये बहराइच का रहने वाला है। योगी जी से खास अपील है कि इसके घर पर बुलडोजर चलना चाहिए, बुलडोजर चलना चाहिए।
सीधा है कि इनकी जिहादी सोच है, ये धर्म भ्रष्ट करना, मतलब जो
हिंदुओं के देश में हिंदुस्तानी परेशान है इस वक्त।
इनकी जिहादी सोच है, प्री प्लान्ड है पीछे से, मतलब जो है इसकी चार दुकान है, एक शांति नगर में, एक बल्ला नगर में, एक दो नंबर पे, तीन दुकान बंद कर दी गई इसकी, मतलब आज सुबह उसको उसके घर पे मतलब योगी जी बाबा को बुलडोजर चलाना चाहिए।
जी हाँ, ये वही जूस कॉर्नर है जहां पर मानवता को शर्मसार किया गया है। एक ऐसी घटना जिसको सुन के आपके कान खड़े हो जाएंगे। जी हाँ, ये वही खुशी जूस कॉर्नर है जिसकी खबर पूरे देश में फैल रही है, जहां एक आमिर नाम के लड़के ने, जो इस दुकान का संचालक था, उसने जूस में मानव पेशाब को मिलाकर लोगों को पिलाने का काम किया। जी हाँ, ह्यूमन यूरिन जो है जूस में मिलाकर लोगों को पिलाने का काम कर रहा था और कल यहाँ के स्थानीय लोगों ने उसको धर दबोचा है। और उसी क्रम में आज हम यहाँ पर आए हैं लोगों से बातचीत करने। बात करेंगे कि ये मामला यहाँ कब से चल रहा था, कैसे लोगों को शक हुआ कि आखिरकार जूस में जो है पेशाब मिलाकर उनको पिलाया जा रहा है। मेरे साथ यहीं पर लोकल के आ, कुछ लोग हैं, उनसे बातचीत करते हैं। पहले आपको नहीं पता था कि ये मुस्लिम है?
नहीं, किसी को कुछ नहीं पता था।
अरे ये, ये जो दुकान थी मतलब खुशी के नाम से, कॉर्नर के नाम से थी, हिंदू के नाम से थी ये, ये दुकान जो है किसी को पता ही नहीं थी।
इधर आइए, इधर आइए।
मतलब जब सामने पकड़ा गया है पीते हुए, मतलब जो है उससे ये कहा था कि मैं एक बुढ़ा आया कि मतलब जूस पीना है, उसे कुछ स्माइल सी आई उसमें, तब उसको पकड़ा था। बोले इसमें ऐसा क्या डाला है कि जो इसमें स्माइल सी आ रही है? बोले इसमें फ्लेवर डालता हूँ, मतलब जो बोले फ्लेवर को दिखा कौन सा है, देख रहा था दूसरा, दूसरी बोतल रखी थी उसमें, मतलब उसने देखा उसमें तो बोले कि इसमें तो स्माइल आ रही है। उसी समय उसको शक हो गया, मतलब जो शक हो गया तो एक दो तीन ये दुकान वाला ये इसको भी दबाव आ गया इस दुकान वाले पे, इसको भी मारा पीटा सुबह, मतलब तो हाईलाइट क्यों कर रहे हो इस बात को। उसके बाद पता चली जब उसको मारा पीटा, जब पुलिस बुलाई तब उसको पकड़ा गया।
ये हिंदू के नाम से चला रहा था दुकान को।
ये ये मकान किसका है? क्या किसी ने किसी ने तो पूछा होगा ना कि दुकानदार दुकान खोलने से पहले आधार कार्ड लेते हैं नॉर्मली, उसके बारे में जानते हैं। हमें हमें जो, जो इन्फॉर्मेशन मिली है,
मैं मक, मैं अपने ऊपर लेकर, जो मकान वाला होता है कि जो दस की या पंद्रह हज़ार रुपये मिले फिर नहीं पूछता, या पाँच हज़ार का रेट है, पंद्रह हज़ार तुम किराया रेंट ले रहे हो तो क्यों पूछोगे, चाहे किसी के नाम से खोलो उनको, तो ये बात है। अगर ये पता, इनको सब पता है मतलब अब क्यों नहीं आ रहे मतलब जो है।
नहीं नहीं, ये मीडिया को भी देखना चाहिए। मीडिया दो बातों को बोल देती है ना एकदम, कह रहा बोले ऐसा अत्याचार हो रहा है, ये हो रहा है।
आगे आइए।
जहाँ पे हिंदू रहते हैं, चार रहते हैं, वहाँ मुसलमानों को कोई दिक्कत नहीं होती, मगर वो गड़बड़ी कर रहे हैं प्रचार में। आप लोग भी पत्रकारों की भूमिका होती है कि वहाँ अत्याचार हुआ, ऐसा हुआ, इस चीज़ पे आप भी जोर दोगे ना कि ऐसा ना हो हिंदुओं के साथ। आपकी तरफ से नहीं आता है, मीडिया की तरफ से। हम यही कहना चाहते हैं कि जितने बार जहाँ भी हिंदू रह रहे हैं उनके साथ मोहम्मडन आता है, हमने कभी कोई बेचार नहीं करते, मगर वो हमारे साथ करते हैं। उस टाइम आप लोग बस सिर्फ बात को वहीं दबाने की कोशिश करते हैं। ऐसा ना हो, आप लोग प्रचार करें, इस चीज़ को जोर दें, आगे तक बात जाएगी।
तभी हम इतनी दूर से आपके पास में आपकी राय जानने के लिए, क्या
आए हो, हम आपका सम्मान करते हैं। रीजन यही है कि देखो यहाँ हमारा सारा हिंदू इलाका है, यहाँ काफ़ी लोग दे देते हैं, ऐसा नहीं है कि हम लोग दुश्मनी, मगर हमारे साथ क्यों हो रहा है ये? यहाँ नहीं हो रहा, हर जगह ही हो रहा है। लोन ही क्या, कोई जगह ऐसी नहीं है कोई वो मैंने देखा फलों को ना नाले में डुबा डुबा के इधर, ये क्या हो रहा है, ये समझ नहीं आ रही है।
ऐसा है कि मीडिया की नहीं है कि ये सोच इनकी जेहादी सोच है, इनकी जेहादी सोच है, प्री प्लान्ड है पीछे से मतलब जो है। इसकी चार दुकान है, एक शांति नगर में, एक बल्लाह नगर में, एक दो नंबर पे, तीन दुकान बंद कर दी गई इसकी मतलब आज सुबह।
मतलब एक प्लानिंग के तहत हो रहा है।
हाँ, ये ये नहीं है कि ये यही दुकान है, इसकी चार दुकान है।
और हम तो हिंदुओं से कहना चाहते हैं अपने क्षेत्र में बिल्कुल भी वो ना करें, बिल्कुल कोई दुकान ना दे, कोई लालच ना करें। बहुत सारे हिंदू मन नहीं गए हैं जो कि वो खरीद नहीं सकते या किराए पे नहीं ले सकते, उनको सपोर्ट करें, उनको सहयोग करें। हैं
शासन प्रशासन से आप लोगों की क्या मांग है कि
प्रशासन से यही है कि प्रशासन भी इस चीज़ पर गौर करे। हम लोग कोई ऐतराज उठाते हैं, प्रशासन हमें आगे डंडा देने की कोशिश करता है, वो भी ना करे।
देखो योगी जी ने कहा है वो सही कहा है कि अपना नाम लिखो दुकान पे। योगी का समर्थन हम सब करते हैं, जो कहा है कि जो भी दुकान खोले अपना नाम रखो, अबे दुकान पर नाम रखो, इसमें मुसलमान है तो मुसलमान रखो, हिंदू है तो हिंदू रखो। अब हिंदू के नाम से क्यों दुकान चला रहे हैं मतलब जो ये इनकी जेहादी सोच है, वैसी बात नहीं है, जेहादी सोच है, इनकी प्री प्लानिंग होती है मतलब जो है कि हिंदू के यहाँ खोलो, पेशाब पिलाओ या ये थूक से चाटो, ये करो, इनका प्री प्लानिंग है मतलब जो पीछे से पैसा मिलता है। एक बार दो आदमी पाँच पंद्रह हज़ार इनके हो गए, पंद्रह हज़ार दो पैंतालीस हज़ार रुपये या किसी दुकानदार पे नहीं निकल रही मतलब यहाँ इस रोड पर सब खाली करके चले जाते हैं मतलब जो सब इनकी प्री प्लानिंग है पीछे से कि हिंदुओं के संग धर्म अधर्म करो मतलब जो है इनका धर्म भ्रष्ट करो मतलब जो
आपने बताया चार दुकानें, इनकी चार ब्रांच कहाँ कहाँ पर और हैं?
एक शांति नगर में बंद कर दी गई सुबह, छोड़ के भाग गए, नगर पालिका वाले ले गए, दो नंबर पर बंद करा दी, सभासद हमारे साथ रहा है मतलब जो है।
है, और एक लक्ष्मी गार्डन वो बंद नहीं हुई अभी, मतलब जो हो गई। हाँ, तो चार, ये चार बार, एक बलराम नगर में, बलराम नगर में बार बन रही है, वो कहा है ऐसो ने कि मतलब जो वो हमारे हल्का में नहीं आती, इंदिरापुरी वाले में, वो आती है लाल बाग वाले में, मतलब जो ये।
एक मेरा आपसे सवाल ये रहेगा, ऐसी मानसिकता के पीछे का कारण क्या हो सकता है कि आ, हिंदू त्योहारों को आपने देखा होगा टारगेट करने का काम किया जाता है, कभी रोटी में थूक लगा दिया जाता है, कभी फलों में थूक लगा के उसे पोंछ दिया जाता है, आ, कभी पटरियों पे पत्थर रख दिए जाते हैं, सीमेंट के बड़े बड़े ढेर रख दिए जाते हैं। तो इस ऐसी मानसिकता के पीछे का कारण क्या है? लोग क्या सोच रहे हैं?
देखो का, नहीं, कारण तो सीधा सीधा है, कारण सीधा है कि इनकी जेहादी सोच है, ये धर्म भ्रष्ट करना मतलब जो
धर्म, धर्म खा खुल के बात करिए, धर्म मतलब सनातन धर्म, हिंदुओं के लिए खास तौर पर।
नहीं, हाँ हिंदुओं के लिए खास तौर से है और किसी के लिए नहीं है, खास तौर से हिंदुओं के लिए है। इनकी पढ़ाई ही ये पढ़ाई जाती है मदरसों में कि जिहादी सोच वाले बनो, मतलब बिल्कुल इनकी सोच बिल्कुल जिहादी है, मतलब जो क्यों हिंदू में आकर के लेना दुकान, अरे और भी जगह ले सकते हो, अरे हिंदुओं में लेना है तो अपना नाम रखो ना, कोई ले या न ले उसका अपनी मर्जी है, मतलब सुनिए
कहीं मत जाओ, नहर पे बुरा हाल कर रखा, रोड पे गुंडागर्दी करते हैं ना। क्या विधायक जी को भी बोला हमने, सब जगह बोला है भाई ये शान, ये क्या नाम, मेट्रो स्टेशन के नीचे देखो ना, चार चार लाइन लगा लेते हैं और गुंडागर्दी करते हैं। कोई बंदा एम्बुलेंस जा रही है, कोई कुछ जा रहा है, कोई सुनाई नहीं होती।
कौन गुंडागर्दी करता है?
मोमडन लड़के होते हैं उसमें ऑटो में, कौन झगड़ा करेगा? डेली का काम है ये तो, कोई नई बात थोड़ी हो रही है, हैं? आप गलती से एम्बुलेंस वैसे करो, आप झगड़ा कर लेंगे, कौन सपोर्ट करता है? पुलिस वाले कह रहे हैं चलो ठीक है करवा देंगे बस। मैं गया हूँ, मैं कितनी बार चौकी
ऐसा है कि सीधा पुलिस ने पूछा कि ये पेशाब क्यों करते हो, उन्होंने क्या बताया कि हम रात को यहाँ सोते थे तो डर की वजह से पेशाब इसके अंदर ही कर लेते थे। अब पेशाब भी जो पाँच लीटर वाली में कम से कम पाँच लीटर है, आपने देखा है, देखिए ना, तो पाँच लीटर था, अब पाँच लीटर पेशाब उसके अंदर रख रहे हो तुम, मतलब जो है।
हाँ बिल्कुल, फुटेजेस देखी हमने।
हम ये मांग करते हैं कि ये बहराइच का रहने वाला है, योगी जी से खास अपील है कि इसके घर पर बुलडोजर चलना चाहिए, बुलडोजर चलना चाहिए।
हाँ, बुलडोजर चलना चाहिए। अच्छा, आपने एक चीज़ देखी होगी, प्रदेश के अंदर एक मामला नजर आता है, खास तौर पे विपक्ष, जहां पर अखिलेश यादव भी देखते हैं कि अगर उन किसी अन्य जाति का है, किसी अन्य समुदाय का है, तो एक जो है मगरमच्छ वाले आंसू बहाने की कोशिश करते हैं। क्योंकि अभी आपने देखा होगा कि बुलडोजर वाला मामला जो है सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है, इसलिए पहुंचा है क्योंकि योगी जी जो है एक्शन ले रहे थे ऐसी घटनाओं पर। तो उन पर क्या कहना चाहेंगे, विपक्ष पे क्या कहना चाहेंगे? योगी जी वाली मांग भी अपनी आप बताएं।
यो ऐसा है, योगी जी जो करते हैं ना, योगी जी एक संत हैं, वो बेईमान नहीं है। ऑस्ट्रेलिया में टापू ऐसे नहीं बन गया, होटल ऐसे नहीं खरीद लिए नेताओं ने, तो उन्होंने जनता का खून चूस के करा है। और रही बात, वो तो राग अपना अलापते रहेंगे, जनता ने कभी उनको स्वीकार तो करने वाली है नहीं है। योगी जी ने जो बताया है, जो बुलडोजर मॉडल है, वो उत्तर प्रदेश में तो वही चलना चाहिए,
यहाँ पर भी बुलडोजर ही चलना चाहिए।
बिल्कुल चलना चाहिए, हंड्रेड परसेंट चलना चाहिए। ये तो दुकान किसी और की है, इस पे क्यों चलेगा?
मेरा कहने का मतलब ये है, जहाँ का वो रहने वाला है, जो यहाँ से धन कमा के बहराइच में जो पैसा कमा रहा है, उसके घर पर बुलडोजर चलना चाहिए।
बिल्कुल यही है, मतलब उसको पकड़ा गया, जेल चला गया, वो फिर आके दुकान खोलेगा, सो उसको उसके घर पे मतलब योगी जी बाबा को बुलडोजर चलाना चाहिए।
अच्छा, इस पे एक बात और है, इस पे कोई ऐसी कमेटी गठित करें कि ये पता लगाएं कि ये कोई ऑर्गेनाइजेशन है क्या देश के अंदर। ये मुझे बहुत बड़ी बू आ रही है इसके अंदर कि कोई ना कोई टारगेट किया जाता है, जैसे किसी लड़की को बहलाना फुसलाना, इनका यहाँ ऑर्गेनाइजेशन चलती है, मुझे पता है खास कि ब्राह्मण की लड़की के साथ इतना, उसके इतना, उसका इतना, मतलब टारगेट एक 20% लोग, 80% लोगों को परेशान करके रखा। हिंदुओं के देश में हिंदुस्तानी परेशान है इस वक्त।